क्या साप के मर जाने के बाद भी और उसके शिरिर के कई सारे टुकडे होने के बाद भी वह जिंदा रह सकता है और किसी को काट सकता है ऐसे तमाम सवाल आपके मन में भी उठ रहे होंगे तो मैं आपको बता दू कि जीहा दोस्तों ये संबव है साप का फन कटने के बाद भी और उसके शिरीर के कई सारे टुकडे होने के बाद भी करीब 90 मिनट तक वह जीवित रहता है और इस दोरान वह किसी को भी काट सकता है इसी तरह से सेप्पेंग नाम की इंसान की 20 मिनट बाद कटी हुए साप के डसने से मूथ हुई थी इसलिए साप चाहे जिन्दा हो या मरा हुआ उसको हाथ लगाने के भूलना करे